चेहरे के सारे मैल को निकाले जो भी आपने जमाया हुआ है। हाँ जी, तो आ गए आप और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी मेरा इवनिंग Skin Care Routine. शाम को फ्री टाइम में ऐसा क्या मैं अपने चेहरे पे इस्तेमाल करती हूँ जिससे चेहरे का सारा मैल कट जाता है, चेहरे का कालापन दूर होता है, चेहरे की झाइयाँ दूर होते हैं, काले दाग धब्बे, सन टैनिंग दूर होती है, चेहरे से झुर्रियाँ कोसों दूर रहती है, स्किन टाइट होती है। तो किस तरह से आप शाम को अपने फ्री टाइम में अपने स्किन पे अप्लाई करके कुछ जादुई घरेलू नुस्खा आपकी स्किन को बहुत खूबसूरत बना सकते हैं, चेहरे को सुंदर बना सकते हैं, चेहरे के काले दाग धब्बे, झाइयाँ, कालापन, चेहरे का सारा मैल निकाल के चेहरे को बहुत अच्छे से निखार सकते हैं। फेस पे ऐसा नूर आएगा, ऐसा लगेगा पार्लर से मोटा बिल भर के आप अभी वापस आए हैं। चेहरा बढ़िया से साफ करा के हल्का हल्का आपको फील होगा। ये रेमेडी यूज करके आपके चेहरे के मैल को, डेड स्किन को बिल्कुल निकाल देता है। आप चाहे तो हफ्ते में तीन बार ही इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, दो बारी तो कम से कम कर ही लेना। शाम को आप स्पेशली इसको यूज़ करना, जैसे आप फ्री टाइम होता है, चाय वाय पी के शाम को चार बजे की फिर फ्री होते हैं ना, तो इस टाइम पे आप इसको अप्लाई करना, आपको बहुत ही इसके जादुई रिजल्ट मिलेंगे। इसके अलावा आपको कोई भी आपकी प्रॉब्लम है, आपको पिंपल्स होते हैं, झुर्रियाँ हैं, झाइयाँ हैं, सन टैनिंग पड़ गई है, बाल बहुत झड़ते हैं, जो भी प्रॉब्लम है कमेंट में मेरे साथ शेयर करना। आपकी कमेंट पढ़ के उसी टॉपिक पर मैं जल्दी से जल्दी वीडियो लाने की कोशिश करूंगी, क्योंकि जो आप कमेंट्स करते हैं ना उन्हीं के जो है जरिए मैं नया जो कंटेंट निकालती हूँ, नई वीडियो लाती हूँ कि मेरे प्यारी फैमिली को, मेरी यूट्यूब फैमिली को ये टॉपिक पे वीडियो चाहिए, उसी पे मैं ज़रूर से जो है जल्दी से जल्दी वीडियो लाती हूँ। ओके, तो फटाफट से बताती हूँ आपको कैसे कैसे क्या क्या आपने यूज़ करना है। दो स्टेप होंगे, दूसरा पहले से भी इम्पोर्टेंट है, उसको बिल्कुल स्किप नहीं करना है। आपको सबसे पहले खाली कटोरी लेनी है, बिल्कुल बढ़िया से चेहरा आज आपका साफ होने वाला है। चाहे आपकी नई नई शादी हुई है, चाहे बहुत साल भी हो गए हैं, नो प्रॉब्लम, खूबसूरत तो सबको लगना होता है। और सुंदर लगने का एक ही तरीका है कि आपके चेहरे पे बिल्कुल कोई दाग धब्बे ना हो, चमक हो चेहरे पे, चेहरे के का रंग सांवला ना पड़ रखा हो। ये नहीं कि शरीर के कलर से भी हमारा चेहरा काला पड़ रखा है, मैल चेहरे पे जमा हुआ है। क्या होता है, आप कब तक मेकअप करेंगे, और मेकअप भी उसी चेहरे पे सुंदर लगता है जो साफ सुथरा होता है, ठीक है। ऐसे नहीं कि मेकअप तो बहुत सारा किया हुआ है, चेहरे पर डेड स्किन चढ़ी हुई है, मैला सा फेस हो रखा है, काले दाग धब्बे पड़े हुए हैं, आप बिल्कुल अच्छे नहीं लग सकते। किसी को भी वही चेहरा अच्छा लगेगा जो नेचुरल, ब्यूटीफुल और साफ सुथरा हो, मेकअप की ज़रूरत ही ना हो, लोड़ ही ना पड़े मेकअप की, क्योंकि हर टाइम तो हम वैसे भी नहीं कर सकते। जब वो मेकअप हटेगा तो सच्चाई तो सामने आ ही जाती है। तो सच्चाई को सुंदर बनाइए, जो रियलिटी है उसको सुंदर बनाइए। तो हमने एक कटोरी ली, इसके बाद से आपको क्या लेना है मैं आपको बताती हूँ। कोई भी दाल, आपके घर में दालें तो होती हैं, आप दाल बनाते हैं, कोई भी एक दाल लेके आपको जो आपके पास अवेलेबल है पीस लेना है मिक्सी में, चाहे तो आप सिलबट्टे पे कूट के पाउडर बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे दाल का पाउडर बनाया है, तो आपने एक चम्मच लेना है। मैंने मसूर दाल का बनाया, आप किसी भी दाल का बना सकते हैं, मसूर दाल का, मूंग दाल का, काली दाल का, पीली दाल का, चने की दाल का, जो मर्जी आपको दाल मिल जाए, लेकिन आपने दाल ही लेनी है। और बहुत ज़्यादा पतला भी, गेहूं के आटे की तरह पतला भी नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा रहने दे, क्योंकि ये आपकी स्किन के जो है मैल को, वाइट हेड्स को, ब्लैक हेड्स को, डेड स्किन को सबको निकालेगा। तो हमने यहाँ पे एक चम्मच लिया है दाल, ओके। उसके बाद से आपको वन पिंच ऑफ हल्दी लेना है, बिल्कुल हल्की सी, किचन वाली भी ले सकते हैं, कस्तूरी हल्दी भी ले सकते हैं, बिल्कुल थोड़ी सी लेनी है, लेकिन आपको एक चुटकी जितनी होती है ना उतनी हल्दी हमने लेनी है। तो दाल लिया हमने और हल्दी लिया। हल्दी इन्फेक्शन, इन्फ्लेमेशन को ठीक करता है, पिंपल्स को ठीक करता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करता है। आपकी स्किन के लिए हल्दी बहुत अच्छा रहता है। कभी-कभी आपको हफ्ते में एक बारी तो ज़रूर अपने फेस पैक में हल्की सी हल्दी ऐड कर लेना चाहिए, ताकि आपकी स्किन पे किसी भी तरह के इन्फेक्शंस ना हो, पिंपल्स ना हो, दाग धब जो दाने बन जाते हैं कई बार वो ना हो, है ना। तो इस तरीके से ईचिंग वगैरह अगर आपको होती है, खुजली जैसा फेस पे दाने बनते हैं, खुजली होती है, तो भी हल्दी आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छी रहेगी। अपने फेस पैक में ऐड करना है, ओके। और रंग को भी निखारता है हल्दी, ठीक है। इसके बाद आपको इसको जो है मिक्स करने के लिए आपने दूध का इस्तेमाल करना है। कच्चा दूध लेना है, गर्म दूध नहीं लेना है, बिना गर्म किया हुआ, बिना उबला हुआ दूध हमको लेना है। इतना दूध डालना है, ये ठीक सा पेस्ट बन जाए। तो ये हमारा पहला नुस्खा होगा, पहला स्टेप जो हमने यूज़ करना है। इसके बाद दूसरी चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको भी बताती हूँ, लेकिन इसको यूज़ करने का पहले सही तरीका जान लो। ये जो हमने बनाया है ना, ये स्क्रब का भी काम करेगा, क्योंकि हमने हल्का दरदरा रखा है यहाँ पे दाल को। ये जो आपके फेस पे ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स वगैरह हो जाते हैं, उनको भी निकालेगा, ठीक है। और रंग को तो आपके को साफ करेगा ही। दाल आपकी स्किन के कलर को निखारने के साथ साथ आपके चेहरे की झाइयों को भी ख़त्म करेगी, क्योंकि दालों में बहुत सारी पौष्टिक चीज़ें पाई जाती है जो हम खाते हैं तो हमें कितना फ़ायदा करती है, विटामिन्स होते हैं, वो हमारी स्किन के लिए भी बहुत अच्छी रहेगी। हमारी स्किन पे जाके हमारी स्किन की झाइयों को, काले दाग धब्बों को भी ख़त्म करता है, ठीक है। तो हमने करना क्या है, थोड़ा हमको लेना है इस तरह से अमाउंट में और अपने फेस पे लगा के हमने मसाज करना स्टार्ट करना है। अब यहाँ पे आपने मसाज करना है कम से कम पंद्रह बीस मिनट के लिए अच्छे से। फ्री तो होते ही हैं शाम को, इसलिए हमने शाम का टाइम चुना है इस पैक को यूज़ करने के लिए। तो शाम को अच्छे से पंद्रह बीस मिनट पूरे इत्मीनान से बढ़िया से अपने फेस पे मसाज करें, चेहरे के सारे मैल को निकाले जो भी आपने जमाया हुआ है, डेड स्किन को निकाले बढ़िया से, आपकी स्किन की सारे कालेपन को निकाले और चेहरे को बिल्कुल निखारे। पहली बार में ही आपको इसके अच्छे अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आप चाहे तो हफ्ते में दो तीन बार ही इसको यूज़ कर ले, हफ्ते में एक बारी भी कर सकते हैं, लेकिन करना ज़रूर है। ना करने से तो एक हफ्ते में एक बारी कर लेना वो भी बहुत है, ठीक है।
और बहुत ही शौकीन है तो आप डेली भी कर सकते हैं। डेली करें तो आपने 15-20 मिनट मसाज नहीं करना है, फिर आपने 5-7 मिनट मसाज करके फिर धो लेना है, ठीक है। लेकिन पहली बार जब करें तो आपने 15-20 मिनट ही करना है शुरू में 2-3 बारी, क्योंकि जो भी हमारे फेस पे ज़्यादातर डेड स्किन मैल होगा वो ये निकाल दे ताकि से, ठीक है। तो अच्छे से मसाज किया, उसके बाद नॉर्मल पानी से चेहरा धोना है, फिर क्या अप्लाई करना है वो भी मैं अभी बताती हूँ, ओके। इसको वॉश करके, ठीक है। तो चेहरा मैंने नॉर्मल पानी से धो लिया और यहाँ से अच्छे से नहीं धोया, दिख रहा होगा। फेस एकदम हो गया है क्लीन, बढ़िया से चेहरा साफ हो गया है। एक यहाँ पिंपल निकला हुआ है, एक यहाँ निकला हुआ है, <laughs> देख रहे हैं आप। क्या ही कर सकते हैं, ये जो मौसम होता है ना मानसून का, इसमें दाने बहुत निकलते हैं, सभी को निकलते हैं, लेकिन केयर करते हैं तो एक दो एक दो निकलते हैं, वरना फेस भी भर जाते हैं, कभी कभी ज़्यादा भी हो जाते हैं। तो इसीलिए मैंने आज अपने पैक में हल्दी का यूज़ किया, मैं ये एक्सप्लेन करना चाह रही थी, ताकि थोड़ा एंटीबैक्टीरियल चीज़ से जो दाने हैं वो बैठे, रिलैक्स हो, ठीक है। तो हमने पहले स्टेप में इस तरीके से ये ज़रूर यूज़ करना है, कहना कहना देखना दिखना नहीं है, ठीक है। अभी हमने क्या करना है, हमको सेकंड स्टेप में दूध लेना है, ठीक है। मिल्क आपको लेके हल्का सा मिल्क लेके अपने फेस पे इस तरह से अप्लाई करके, थोड़ा तरीका अलग है, सेम अप्लाई करना, फिर आपने इसको ऐसे ही लगे हुए छोड़ देना। प्लीज़ प्लीज़ मेरे कहने से ये कर लेना एक बारी, ज़रूर करके देखना, कुछ टाइम जादू मैजिक हो जाएगा आपके फेस पे बिल्कुल। इस तरीके से हमने दूध लगा के फिर उसको छोड़ देना, जितना आपके पास टाइम हो, हो सके तो आधा घंटा छोड़ के देखिए, चाहे तो आप सिर्फ ये दूसरा स्टेप भी कर सकते हैं अगर आप बहुत लेजी हैं। हल्का मिल्क लिया और अपने फेस पे लगाया, बिना गर्म किया हुआ कच्चा दूध आपके चेहरे के सारे दाग धब्बे झाइयाँ ये बहुत जल्दी धीरे धीरे पहले हल्का करेगा और फिर ठीक कर देगा। नेचुरल चीज़ें हो सकता है हल्का टाइम ज़्यादा लेती हैं ट्रीट करने में, लेकिन जब वो ठीक करती हैं तो वो जड़ से प्रॉब्लम को ठीक करती हैं। और जब हम यहाँ वहाँ की प्रोडक्ट्स लगाते हैं एक बार तो वो क्लीन कर देते हैं, टाइम वो भी बहुत लेते हैं, ऐसा नहीं है कि लगाते ही रातों रात ठीक हो जाता है, लेकिन उसको जैसे हम लगाना छोड़ते हैं ना तो स्किन और भी ज़्यादा ख़राब पक्का 100% होती है। मैंने बिल्कुल देखा है ये चीज़ को। तो हम नेचुरल चीज़ से ना वो प्रॉब्लम भी ठीक होगी, दाग धब्बे झाइयाँ भी ठीक होगी, साथ में ना आपके चेहरे पे ग्लो भी बनेगा और लंबे टाइम तक आपकी स्किन पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये नहीं कि आपने छोड़ दिया तो आपको प्रॉब्लम हो, जो ग्लो आएगा, जो साफ स्किन होगी ना वो लंबे टाइम तक बरकरार रहेगी। और दूध में इतनी स्ट्रेंथ होती है कि आपकी स्किन को और भी हेल्दी बनाएगा, फाइट करने के लिए पिगमेंटेशन से, एक्ने से, दाग धब्बों से, ओके।
तो इस तरीके से हमने दो ही स्टेप करने हैं। मैं इसको लगा के ऐसे ही छोड़ दूंगी, अच्छे से वीडियो एडिट वगैरह करूंगी जब तक अच्छे से स्किन में ऑब्जर्व हो जाएगा, फिर नॉर्मल पानी से धो लूँगी। बस ये इसका प्रोसेस होगा। तो इस तरीके से आपको इवनिंग Skin Care Routine कर लेना है। लगा के बैठने की ज़रूरत नहीं है, ये दूध अपना काम करेगा, आप अपना काम करिए। मैं एडिटिंग करूँगी, मेरा काम है, आपका जो भी काम है, घर का काम है, आपको पढ़ना है, <laughs> वो आप कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी एज वाले हैं, चाहे आप कितनी भी उम्र के हैं, ये रेमेडी यूज़ कर सकते हैं। लड़के हैं चाहे लड़की हैं, लाजमी कोई भी यूज़ कर सकता है। तो बाय बाय।